हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं माही स्वागत करती हूं एक बार फिर से अपना YouTube channel Mahi rabbits care में। तो दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट आप मेरे चैनल को कर लें सब्सक्राइब, क्योंकि मैं आपके लिए लेकर आती हूँ खरगोश से रिलेटेड नई नई जानकारी। और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक कर दें, क्योंकि हम इतनी मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियो बनाते हैं, तो प्लीज़ दोस्तों एक लाइक तो बनता है। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ कि khargosh apni potty यानी पूप क्यों खाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे khargosh की पोटी के बारे में। khargosh की पोटी जो होती है दोस्तों, वो दो तरह की होती है। एक तो होती है नॉर्मल पोटी, और जो पो-, नॉर्मल पोटी होती है वो दोस्तों इस तरह की दिखती है। ये मटर के दाने के जैसी और थोड़ी डार्क कलर की होती है। दूसरे तरीके की जो पोटी होती है वो दोस्तों इस तरीके की होती है, एक दूसरे से चिपकी हुई। इस पोटी को सीकोट्रॉप्स कहते हैं। तो khargosh जो पोटी खाते हैं वो यही सीकोट्रॉप्स ही खाते हैं। तो आपका बनी भी अगर सीकोट्रॉप्स खा रहा है तो आप बिल्कुल टेंशन ना लें, क्योंकि सीकोट्रॉप्स इनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं दोस्तों। सीकोट्रॉप्स खाने से हमारे बनी का इम्यून सिस्टम अच्छा होता है। ये बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक होती है, ये न्यूट्रिशन से भरपूर होती है। अब आप सोच रहे होंगे दोस्तों कि पौष्टिक कैसे हो सकती है पोटी, तो मैं आपको बता दूं कि जब हमारा बनी कुछ खाता है तो अगर उसको पूरी तरह से डाइजेस्ट नहीं कर पाता है और वो पूप के रूप में बाहर निकाल देता है तो उसमें बहुत सारे न्यूट्रिशंस बिना डाइजेस्ट हुए ही बाहर आ जाते हैं। तो अगर हमारा बनी अपने पूप को खा लेता है तो वो सारे पौष्टिक तत्व दोबारा से khargosh की बॉडी में चले जाते हैं। तो दोस्तों, मुझे लगता है कि अब आप समझ गए होंगे कि khargosh की पोटी khargosh के लिए कितनी इम्पोर्टेंट है। तो अगर आपका बनी भी अपनी पूप खा रहा है तो आप इसे ऐसा करने से बिल्कुल भी ना रोकें। khargosh ही एक ऐसा एनिमल नहीं है दोस्तों जो अपनी पूप खाता है, और भी कई एनिमल हैं जो अपनी पूप खाते हैं। तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें और अपने बनी को ऐसा करने से बिल्कुल ना रोकें। लेकिन दोस्तों, आपको थोड़ी सी सावधानी भी बरतनी होगी। वो ये है कि जब भी आप अपने बनी का लिटर बॉक्स साफ़ करें तो अगर आपको उसमें नॉर्मल पोटी के अलावा सीकोट्रॉप्स ज़्यादा मात्रा में दिखाई दे तो ये नॉर्मल नहीं है। इसका मतलब है कि आपके बनी का पेट ठीक नहीं है और वो खाने को अच्छे से डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है, क्योंकि khargosh बहुत कम सीकोट्रॉप्स बाहर निकालते हैं और उसको उसी समय खा लेते हैं। तो अगर आपका बनी ज़्यादा क्वांटिटी में सीकोट्रॉप्स बाहर निकाल रहा है और वो आपको लिटर बॉक्स में दिख रही है तो आपको अपने बनी की डाइट का ख्याल रखना होगा। उसकी डाइट में घास की मात्रा ज़्यादा कर दें दोस्तों, घास khargosh के लिए सबसे अच्छी रहती है। तो दोस्तों, मुझे लगता है कि आप सारी बातें समझ गए होंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।